अगर YouTube पे आप अपनी वीडियोज़ अपने स्मार्टफोन से बनाते हैं, यानी कि आप अगर फेस कैम वाली वीडियो बनाते हैं या फिर किसी और तरीके की कोई वीडियो बनाते हैं जिसमें आप वीडियो फुटेज रिकॉर्ड करते हो, वो भी अपने स्मार्टफोन से, और वो फुटेज अच्छे तरीके से रिकॉर्ड नहीं हो पाता है, it means कि उसकी क्वालिटी थोड़ी सी अच्छी नहीं होती है। मतलब कि अगर आपके स्मार्टफोन का हो सकता है कि कैमरा बहुत अच्छा हो या फिर बहुत अच्छा नहीं भी हो, थोड़ा सा उसका जो मेगापिक्सल होता है वो थोड़ा सा कम हो, और इन दोनों ही कंडीशन में आप जब वीडियो शूट कर रहे हैं तो थोड़ी बहुत क्वालिटी को लेकर के प्रॉब्लम हो जा रही है, लाइट को लेकर के प्रॉब्लम हो रही है या फिर ब्राइटनेस को लेकर के, या फिर बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो अगर आप भी YouTube की वीडियोज़ अपने स्मार्टफोन से शूट करते हैं तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में कुछ एक चीज़ें मैं बताने वाला हूं जिसके थ्रू आपका स्मार्टफोन कितना ही अच्छा हो या फिर थोड़ा लो क्वालिटी का ही क्यों ना हो, दोनों ही कंडीशंस में आप अपने स्मार्टफोन से बहुत ही अच्छे तरीके के वीडियो शूट कर पाएंगे। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है निशांत कुमार और आप देख रहे हैं सीखो computer and tech YouTube channel. तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप समझते हैं। देखिए, सबसे पहली बात कि अगर आपके पास स्मार्टफोन है और आप अपने स्मार्टफोन के कैमरे से वीडियो शूट करते हैं तो बहुत बार ऐसा होता है कि जिसका मतलब कि बाय डिफ़ॉल्ट जो कैमरा दिया रहता है स्मार्टफोन के अंदर, उससे हम वीडियो शूट करते हैं तो हो सकता है कि ब्राइटनेस में कभी कमी आ जाए या फिर कभी जूम करते हैं तो उसकी क्वालिटी थोड़ी सी लो हो जाए, या फिर बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं, या फिर अगर आप चाहें, मान लीजिए कि जहाँ पे आप वीडियो शूट कर रहे हैं वहाँ पे रोशनी कम है, तो अगर आप चाहें तो अपने स्मार्टफोन से थोड़ा सा ब्राइटनेस बढ़ा करके ढंग से उसको शूट नहीं कर पाएंगे। बट मैं आज की इस वीडियो में आपको एक एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूँ। हो सकता है कि उस एप्लीकेशन के बारे में आप जानते होंगे, लेकिन अगर आप उस एप्लीकेशन का यूज करके अपने वीडियोज़ को शूट करते हैं तो उसकी क्वालिटी बहुत ही अच्छी आएगी। और जिस एप्लीकेशन के बारे में मैं बात कर रहा हूँ उस एप्लीकेशन का नाम है open camera. हो सकता है कि आपने इस एप्लीकेशन का नाम बहुत बार सुना होगा, ठीक है। इसको आप प्ले स्टोर में जाकर के फ्री में इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है। और मैं आपको एक बार सजेशन देना चाहूँगा कि आपके पास कितने भी हाई क्वालिटी का मोबाइल है या फिर लो क्वालिटी का मोबाइल है, दोनों ही कंडीशंस में आप सिर्फ एक बार इस open camera को इंस्टॉल कीजिएगा अपने स्मार्टफोन में और उसके बाद अपनी वीडियो फुटेज शूट करके देखिएगा। मतलब कि एक बार अपने मोबाइल के जो डिफ़ॉल्ट कैमरा है उससे वीडियो शूट कीजिएगा और दूसरी बार open camera से शूट कीजिएगा, और दोनों ही कंडीशंस में आपको बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट दिखने को मिलेगा, ठीक है। तो open camera जब हम प्ले स्टोर से जाकर के इंस्टॉल करते हैं तो उसके अंदर बहुत सारी सेटिंग्स हमें करनी होती है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं कि जिसको हम अच्छे तरीके से सेट कर लें और उसके बाद इसके थ्रू जब हम अपनी वीडियो को शूट करें तो बहुत ही अच्छी क्वालिटी आती है। तो इसको आपको प्ले स्टोर में जाकर के फ्री में इंस्टॉल कर लेना है और इंस्टॉल करने के बाद इसमें कौन-कौन सी चीज़ें किस तरीके से आपको करनी है, सारी चीज़ें मैं वन बाई वन करके आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद जब आप नेक्स्ट वीडियो शूट करेंगे open camera के थ्रू तो आपकी पिक्चर क्वालिटी, आपकी वीडियो क्वालिटी बहुत ही अच्छे लेवल की हो जाएगी। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप समझते हैं। सबसे पहले क्या करना है कि आपको अपने स्मार्टफोन में प्ले स्टोर में जाकर के open camera यहाँ पे सर्च करना है सर्च बॉक्स में। जैसे ही open camera सर्च करेंगे ये एप्लीकेशन आ जाएगा, इस तरीके से इसका आइकन दिखेगा, इसको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद सिंपल से यहाँ पे ओपन का ऑप्शन आएगा, इस पर ओपन करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे कि इसके 50 मिलियन प्लस डाउनलोड्स हैं। तो ओपन पे हम सिंपल से क्लिक करेंगे। जैसे ही ओपन पे हम क्लिक करेंगे तो इसका सरफेस कुछ इस तरीके से दिखेगा, ठीक है। इसका सरफेस कुछ इस तरीके से दिख रहा है। अब देखिए यहाँ पे जो चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें आपको दिख रही होंगी, तो इन सारी चीज़ों के बारे में पहले समझ लेते हैं हम, ठीक है। तो ये जो है ये कैमरा है, अगर इस पर मैं क्लिक करूँगा तो फ्रंट कैमरा ऑन हो जाएगा और फिर इससे इस पर अगर मैं क्लिक करूँ तो ये बैक कैमरा ऑन हो जाएगा इसी के थ्रू, ठीक है। अब जो सेकंड चीज़ है, ये जो ये वाला जो आइकन है, अगर हम इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ से हम फोटो कैप्चर कर सकते हैं, ठीक है। अगर मुझे इमेज खींचना हो इस open camera के थ्रू, किस तरीके का फोटो खींचना हो तो हमको ये वाला सेलेक्ट करना है। और अगर वीडियो रिकॉर्ड करनी हो तो ये वाला जो आइकन है इस पर सिंपल से क्लिक करना है, ठीक है। तो इसके थ्रू हम वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे, ठीक है। वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए सिंपल से हमें क्या करना है कि इस पर हम जैसे ही क्लिक करेंगे इस वाले बटन पे तो हमारी वीडियो यहाँ से रिकॉर्ड होना स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। इस पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो, तो पहले मैं आपको सारी चीज़ें समझा देना चाहता हूँ। देखिए यहाँ पे ये जो ऑप्शन दिख रहा है, सब कुछ ध्यान से देखिएगा प्लीज़। यहाँ पे ये जो ऑप्शन दिख रहा है, अगर मैं इस पर क्लिक करूँ तो देखिए यहाँ पे क्या मिल रहा है। यहाँ पे ये जो रिजोल्यूशंस हैं हमारे, ठीक है। तो ये अंदर सेटिंग्स में हम समझेंगे कि अगर आप चाहें तो यहाँ पे क्लिक करके इसकी रिजोल्यूशंस यहाँ से कम कर सकते हैं। तो अगर आपको हाई क्वालिटी की वीडियो चाहिए तो डायरेक्ट आप फुल एचडी पे रहने देंगे इसको, ठीक है। और यहाँ पे ये जो टॉर्च का आइकन दिख रहा है, अगर ये आप ऑन रहने देते हैं तो यानी कि जब आप वीडियो शूट करेंगे तो आपके स्मार्टफोन का जो फ्लैश लाइट है वो ऑन हो जाएगा ऑटोमेटिकली जब आप वीडियो शूट करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे ये देखिए ये ए लिखा है, यानी कि ये ऑटो फोकस है। अगर यहाँ पे फोकस जो भी होगा इसको ये ऑटोमेटिकली फोकस कर लेगा सामने वाली चीज़ को, ठीक है। अब यहीं पे हम अगर टच करें तो यहाँ पे देखिए ये जो ये जो फूल जैसा पिक्चर दिख रहा है, अगर इस पर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे माइक्रो फोकस है, तो इसकी ज़रूरत उतनी नहीं पड़ेगी आपको। और ये जो तीसरे नंबर पे है ये फोकस को लॉक कर देता है, मतलब कि जहाँ पे आप जो चीज़ें करके कर दोगे उसके ऊपर ये फोकस को लॉक कर देगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये जो एक ऑप्शन दिख रहा होगा आपको, यहाँ पे नीचे ऑप्शन दिख रहा है, इस पर देखिए अगर मैं क्लिक करूँ तो ये सामने देखिए, सामने आपको जितना लाइट दिख रहा है, अगर मैं इसको बढ़ाऊँ तो ये ब्राइटनेस को थोड़ा बढ़ाएगा, बढ़ रहा है। और इसको अगर मैं कम करूँ तो धीरे धीरे कम हो जाएगा। यानी कि मान लीजिए कहीं आप वीडियो शूट कर रहे हो और वहाँ पर रोशनी कम है, ठीक है, तो इसको हम एक्सपोजर बोलते हैं। ये जो आइकन दिख रहा है ना प्लस माइनस वाला, इसको हम एक्सपोजर बोलते हैं। तो इस पर क्लिक करके आपको इस तरीके से प्लस करते जाना है और देख लेना है कि आपकी वीडियो जो है कितने लाइट पे परफेक्ट आ रही है, कितने एक्सपोजर पे परफेक्ट आ रही है, उतने पे इसको करके रहने देना है। और ये सारी चीज़ जब हो जाएंगे तो ये जो आइकन दिख रहा है लॉक का, इस पर एक बार क्लिक कर देना है। अब अगर हम इस पर क्लिक कर देंगे तो आप कैमरे को कितना भी इधर उधर घुमाओ, इसका light setting same to same रहेगा, थोड़ा सा भी इधर उधर नहीं होगा, ठीक है। अब जैसे अगर मैं इसको इस लॉक को हटा दूं और इधर उधर करूं तो कहीं लाइट ज़्यादा होगा, कहीं कम होगा, मतलब कि अलग अलग तरीके का लाइट लेवल हो जाएगा, ठीक है। इसकी लाइट सेटिंग्स ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगी। अगर मैं इसको लॉक करके रखूँगा तो आप अपने कैमरा को किधर भी घुमाओ, उसका लाइट जो है, लाइट का जो लेवल है, ब्राइटनेस लेवल है, वो सेम टू सेम रहेगा, थोड़ा सा भी चेंज नहीं होगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हो गई। अब हमारा जो मेन सेटिंग है, यहाँ पे एक आइकन दिख रहा होगा आपको सेटिंग्स का, ठीक है। तो सेटिंग्स पे हम सिंपल से क्लिक करते हैं।
अब सेटिंग्स पे जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो सबसे पहले आपको दिखेगा फेस डिटेक्शन, ठीक है, यूज फेस डिटेक्शन। अगर आप चाहें तो ये इसको ऑन कर देंगे तो अगर आपका जो फेस है जब आप वीडियो शूट करेंगे तो सब आपके फेस को हमेशा डिटेक्ट करेगा, तो आप इसको ऑफ ही रखिएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट जो सेटिंग है वो है टाइमर का। तो टाइमर पे हम क्लिक कर देते हैं तो ये देखिए टाइमर इसलिए दिया गया है कि मान लीजिए कि अगर इनमें से किसी को भी मैं सिलेक्ट करूँ, अगर मैं फाइव सेकेंड को सिलेक्ट कर देता हूँ तो होगा क्या कि जब मैं वीडियो रिकॉर्ड ऑन करना स्टार्ट करूँगा तो वीडियो रिकॉर्डिंग स्टार्ट होने से पहले पाँच सेकंड तक वो काउंटडाउन करेगा वन टू फाइव, उसके बाद ऑटोमेटिकली रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगा। तो अगर आपको इसकी ज़रूरत पड़े तो आप इसमें से जितनी टाइमिंग चाहे उतना टाइमिंग सेलेक्ट करके आप लगा सकते हैं, ठीक है। मेन हमारा जो मेन पार्ट है वो है वीडियो सेटिंग वाला, क्योंकि हमें वीडियो शूट करना है तो उसकी सेटिंग्स हमें पता होना चाहिए। तो वीडियो सेटिंग्स पे हम सिंपल से क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए पहला ऑप्शन है इनेबल डिजिटल वीडियो स्टेबलाइजेशन, तो इसको आप ऑफ ही रखिएगा, ऑन करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। सेकंड चीज़ है वीडियो फॉर्मेट। वीडियो फॉर्मेट पे हम क्लिक करते हैं तो आप जब वीडियो शूट कीजिएगा वो किस फॉर्मेट में चाहिए, एम पी जी फोर में या फिर एम पी जी फोर या फिर थ्री जी पी या फिर वेब मोड में, जो भी आपको चाहिए वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर डिफ़ॉल्ट पे रहने दे सकते हैं। मान लीजिए कि आपके जो आपके पास जो स्मार्टफोन है उसमें उसकी मेमोरी थोड़ी कम है, यानी कि थोड़ी सी वीडियो पे शूट करने पे उसकी मेमोरी भर जाती है, तो आप इनमें से जो कम रेजोल्यूशन वाले हैं उन्हीं को सिलेक्ट करके रहने देंगे, ठीक है, ताकि जो भी वीडियो आपकी बने थोड़ी सी मतलब उतने ही स्पेस में बन करके कंप्लीट हो जाए, ठीक है। अब नेक्स्ट जो है option maximum duration of video, इस पर क्लिक करते हैं, यानी कि आपकी जो वीडियो है वो कितनी देर की शूट होनी चाहिए। आप चाहें तो अगर मान लीजिए कि मैं इसमें से कोई भी सिलेक्ट कर दूँ, अगर पाँच मिनट सेलेक्ट कर दूँ तो मेरी वीडियो ऑटोमेटिकली पाँच मिनट के तक होने के बाद रुक जाएगी, मतलब पाँच मिनट के बाद रिकॉर्डिंग होना स्टॉप हो जाएगा, पाँच मिनट के बाद आगे रिकॉर्ड ही नहीं होगा, ठीक है। तो इसको हम अनलिमिटेड करते हैं क्योंकि जब वीडियो हम रिकॉर्ड कर रहे होते हैं तो वो वीडियो कितना लंबा जाएगा हमें भी नहीं पता होता है, तो इसलिए इसको हम मैं ऑफ करके ही रखता हूँ, ठीक है। अब नेक्स्ट है restart video after max duration. अगर मान लीजिए कि इसमें से हम कोई भी लगाते हैं, जैसे उस, हम जैसे मान लीजिए कि मैंने लगाया, मैंने लगा दिया, मतलब कि पाँच मिनट होने के बाद मेरी वीडियो स्टॉप हो जानी चाहिए, तो अगर इनमें से कोई एक मैं लगा दूंगा रन टाइम रिपीट टाइम, तो होगा क्या मेरी मेरी जो वीडियो है जैसे ही स्टॉप होगी, स्टॉप होने के बाद अगर इसमें से मैं किसी को भी सिलेक्ट कर दूं, अगर रिपीट थ्री टाइम्स कर दूं, तो यानी कि पाँच पाँच मिनट करके तीन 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 बार में मेरी वीडियो रिकॉर्ड होगी। जैसे कि पाँच मिनट अभी अभी वीडियो रिकॉर्ड हुई, स्टॉप होगी, फिर से स्टार्ट हो जाएगा, फिर पाँच मिनट चलेगा, फिर स्टार्ट होगा, फिर पाँच मिनट चलेगा। तो इसके लिए ये ऑप्शंस दिए गए हैं। तो अगर आपको ज़रूरत हो तो आप सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो इसी पे रहने देंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट है maximum file size of video, ठीक है, इस पर क्लिक करते हैं। मान लीजिए कि आपके पास जो स्मार्टफोन है उसमें स्पेस कम है, तो स्पेस कम है तो हमें मतलब जो वीडियो चाहिए वो वीडियो जितना बनाना है पाँच मिनट दस मिनट का उतना बनना भी चाहिए, लेकिन उसका फाइल साइज़ बड़ा नहीं होना चाहिए। मेरे कहने का मतलब यह है कि मान लीजिए कि आप दस मिनट की वीडियो बना रहे हैं और वो वीडियो एक जी बी की हो जाए, तो आपके लिए अगर उससे प्रॉब्लम हो रही है तो इस तो इसके लिए ये दिया गया है maximum file size of video. अगर मान लीजिए कि मैं दो सौ एम बी सेलेक्ट करके रख दूँ, उसके बाद मैं वीडियो शूट करूँ, उस वीडियो को इस तरीके से ऑर्गेनाइज कर देगा कि आपकी वीडियो कितनी भी लंबी हो वो दो सौ एम बी में ही बन करके कंप्लीट होगी, ठीक है।
अगर मैं 500 सौ सेलेक्ट करूँ, मेरी वीडियो 500 MB में ही कंप्लीट हो जाएगी, भले ही वो 20 मिनट की ही वीडियो क्यों ना हो, वो 500 MB में ही कंप्लीट होकर के मुझे मिल जाएगी। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप अपने वीडियो के फाइल साइज़ को कितना रखना चाहते हैं, अपने मोबाइल के स्पेस के अकॉर्डिंग सारी चीज़ें आप कीजिएगा। मोबाइल के स्पेस के अकॉर्डिंग भी और आपके पास जितना नेट पैक होता है उसके अकॉर्डिंग भी। मान लीजिए कि आप आपके आपका हर रोज़ का प्लान दो जी का है और दो जी की पूरी वीडियो ही कंप्लीट हो गई, तो आपका सारा डेटा सिर्फ वीडियो अपलोड करने में ही ख़त्म हो जाएगा। और उतना अगर दो जी बी की वीडियो है तो उससे ज़्यादा का डेटा, कम से कम तो उससे ज़्यादा डेटा आपके पास होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे है restart on maximum file size. तो मान लीजिए कि यहाँ पे ये ये इसके लिए दिया गया है कि अगर मैं दो तीन सौ एम बी की वीडियो शूट करता हूँ और इस ये कंप्लीट हो जाए उतना, तो उसके बाद ये ऑटोमेटिकली रीस्टार्ट कर देगा कि तीन सौ एम बी के बाद फिर से वीडियो स्टार्ट हो जाएगी बननी, फिर से नेक्स्ट जो वीडियो बनेगी वो भी तीन सौ एम बी की बनेगी, ठीक है। अब नेक्स्ट जो ऑप्शन है रिकॉर्ड ऑडियो, तो इसको इनेबल रखना है क्योंकि हमें अपनी वीडियो में साउंड भी चाहिए, तो साउंड भी रिकॉर्ड होना ज़रूरी है, ठीक है। अब नेक्स्ट जो ऑप्शन है ऑडियो सोर्स, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। अगर ऑडियो सोर्स पे क्लिक करें तो यहाँ पे सेकंड ऑप्शन है एक्सटर्नल माइक इफ़ प्रेजेंट. मैंने इसको इसलिए सेलेक्ट करके रखा है कि अगर मैं अलग से कोई माइक अपने स्मार्टफोन में कनेक्ट करके यूज करता हूँ तो उसका साउंड ये कैप्चर कर सके, ठीक है। तो अगर आप अपने स्मार्टफोन में अलग से माइक कनेक्ट करके यूज करते हैं तो उसके लिए आपको यही ऑप्शन सेलेक्ट करके रखना है, एक्सटर्नल माइक, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ऑडियो चैनल्स हैं, इसको आप डिफ़ॉल्ट ही रहने दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे है लॉक स्क्रीन when recording. अगर इस ऑप्शन को हम इनेबल कर देते हैं तो हमारा स्मार्टफोन लॉक भी लॉक भी हो जाएगा और वीडियो रिकॉर्डिंग भी कंटिन्यू चलती रहेगी, ठीक है। तो मैं इसको ऐसे ही रहने देता हूँ। अब नेक्स्ट है वीडियो सबटाइटल, इसकी भी कोई ज़रूरत नहीं है। अब नेक्स्ट है वीडियो बीट रेट, यानी कि वीडियो की जो बीट रेट है वो कितना होना चाहिए, सौ के बी पी एस, पाँच सौ के B P S, one M B P S, ठीक है। मतलब कि वीडियो जो बीट रेट पर सेकंड जब बनेगी तो कितने कितने अकॉर्डिंग बनने चाहिए, तीन एम बी पी एस के अकॉर्डिंग, पाँच सौ के बी के अकॉर्डिंग। तो आपके अकॉर्डिंग जो भी चीज़ें सही लगे वो कर सकते हैं, नहीं तो डिफ़ॉल्ट पे करके आपको रहने देना है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे force four K U H D video, अगर ये चीज़ें आपके स्मार्टफोन में सपोर्ट करेंगी इसको इनेबल ही रख दीजिएगा ताकि आपकी वीडियो क्वालिटी और भी अच्छे तरीके से क्लैरिटी के साथ शूट हो पाए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। और फ्लैश देखिए लास्ट ऑप्शन है फ्लैश वाइल रिकॉर्डिंग वीडियो, यानी कि अगर मैं इसको ऑन कर दूं तो जब भी मैं वीडियो रिकॉर्ड करूंगा अपने स्मार्टफोन से बैक कैमरे से, तो उसका फ्लैश ऑटोमेटिकली उस टाइम ऑन हो जाएगा, ठीक है। तो मैं इसको हमेशा ऑफ ही रखता हूँ। अब बैक आ जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें जब कंप्लीट हो जाएंगी तो उसके बाद क्या करना है कि अगर आप वीडियो शूट करना चाहते हैं तो सिंपल से इस पर आ जाएंगे और ये जो लाइन दिख रहा है इसके बारे में मैंने आपको नहीं बताया, इसको अगर आप इस तरीके से स्क्रॉल करेंगे तो आपकी वीडियो जूम होगी, ठीक है। मान लीजिए कि आप दूर से वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं तो इसको इस तरीके से करके आप जूम कर सकते हैं और उसके बाद अपनी वीडियो को शूट कर सकते हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें जब हो जाती हैं तो उसके बाद आपको इस यहाँ पे स्क्रीन के बीच में टच कर लेना है और सारा लाइट वगैरह सब एक्यूरेट परफेक्ट हो जाता है। तो इस पर ये जो लॉक वाला आइकन दिख रहा है इस पर क्लिक करना है। मैंने कहने का मतलब ये है कि अगर यहाँ पे मैंने क्लिक किया और लाइट एकदम से परफेक्ट है तब तो ठीक है, नहीं तो यहाँ पे क्लिक करके हम एक्सपोजर एक्सपोजर को थोड़ा सा बढ़ा लेंगे या फिर अगर ज़्यादा है तो इसको कम कर लेंगे, ठीक है। और ये सारी चीज़ें हो जाने के बाद यहाँ पे इस तरीके से क्लिक करके इसको हम परफेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो लॉक का आइकन है इस पर एक बार क्लिक कर देंगे यहाँ पे अब हमारा एक्सपोजर बिल्कुल से लॉक हो चुका है। उसके बाद हमें वीडियो शूट करनी है। तो वीडियो शूट करने के लिए यहाँ पे ये जो आइकन दिख रहा है सिंपल से इस पर एक बार क्लिक कर देंगे। अभी इसलिए नहीं हो पा रहा है क्योंकि अभी मैंने इसकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे हमारा जो होगा क्या कि वीडियो रिकॉर्ड होना स्टार्ट हो जाएगा और जितने देर की वीडियो रिकॉर्ड होगी कंटिन्यू होती जाएगी और जैसे ही वीडियो रिकॉर्ड कंप्लीट होगी तो फिर से वापस से इसी पे एक बार आपको क्लिक कर देना। जैसे ही क्लिक करेंगे आपकी वीडियो स्टॉप होकर के आपकी गैलरी में वापस से आ चुकी होगी, ठीक है। तो वीडियो कैसी लगी ये मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। और open camera से रिलेटेड किसी भी तरीके की प्रॉब्लम आपको आ रही है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछ लीजिएगा, आपको रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। और मैं फिर से एक बार आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आप अपने स्मार्टफोन से अपनी वीडियोज़ को शूट करते हैं तो एक बार open camera का इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा और उसके थ्रू अपनी वीडियो को शूट करके उस क्वालिटी देखिएगा, उसमें जो फीचर्स दिए गए हैं उन सारे फीचर्स का यूज करके अपनी वीडियो शूट करके देखिएगा, आपकी वीडियो की क्वालिटी बहुत ही बेहतर होगी पहले वाले क्वालिटी से। यानी कि अगर बाय डिफ़ॉल्ट कैमरा का आप यूज करते होंगे तो उससे अच्छी क्वालिटी आपको मिलेगी इस वाले कैमरे के थ्रू अगर आप अपनी वीडियो को शूट करेंगे। तो वीडियो कैसी लगी हमें जरूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कीजिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और वीडियो एडिटिंग से रिलेटेड अगर आपको वीडियो चाहिए उसके प्लेलिस्ट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, उस उन वीडियोज़ को एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। तो मिलते हैं इसी तरीके के किसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। Thanks for watching.